सबी दोस्तों का वेलकम है एक नई वीडियो में तो दोस्तों आज हम बात करेंगे प्याज के सीड पे तो दोस्तों ये देखिए ये हैं प्याज के सीड और ये फ्लावर होता है तो फ्लावर के बाद इसमें सीड बन जाते हैं तो दोस्तों ये मैंने अपने घर के प्याज को लगा दिया था इसमें देख सकते हैं पूरा पोधीना लगा हुआ इसमें मैंने लगा दिये थे घर के प्याज चार पांच प्याज को और फिर उसमें एक टाइम बाद ऐसे फ्लावरिंग होती है बुच्छों में फ्लावर आत प्याज के कैसे सीड होते हैं और कैसे हम इनसे प्याज दुबारा ग्रो कर सकते है तो चलिए एक टोड़ लिया फ्लावर, अब इससे लेके चलते हैं और दिखाता हूँ आपको इसके सीड उस्तो हम प्याज के स्लावर को जो तोड़ लाए हैं जिसमें की सीड बनने लग गए हैं अब इसके सीड को अभी इसको हमें और सुखाना है अभी यह सुखे नहीं पर यह जब हरा रहें और आपको देखिए इसमें थोड़े थोड़े दिख रहे हैं ब्लैक ब्लैक से जब इस तरह के दिखने लगे तो आप इनको तोड़ ले क्योंकि ये हवे में सारे सीड आपके बिखर जाएंगे और ये देख सकते हैं ये अपने आपी जो इसका जो बॉल होता है उसमें सीड रहते हैं चार से पांस सीड रहते हैं ब्लैक तो ये जो सीड हैं ये बारे में ही तोड़ लें आप और उसके बाद इसको हमें ड्राइ कर लेना है किसी च्छाएं वाली जेगे में रखें और जो इसकी सीड आप देख रहे हैं ये इन सीड को अक्टूबर के समय हमको इसकी पनीरी तयार करनी होगी देख सकते हैं कुछ ब्लैक ब्लैक से सीड है इसके तो इसकी पनीरी तयार करने के बाद फिर हम उसको अलग-अलग ट्रांस्प्लांट करेंगे और फिर उसमें से प्याज बन जाएंगे तो दोस्तों ये ही है तरीका प्याज उगाने का अगर आपको फिरी के ही सीड चाहिए प्याज अपने घर में तयार करना चाहते हैं तो आप इस तरह से तयार कर सकते हैं तो अब मैं ये चार-पांच जो इसके फ्लावर हैं ये मैं तोड़के रख लूँगा और अक्टूबर के समय मैं वीडियो अप्लोड करूँगा अपने यूटूब चैनल पे कि हम कैसे अपने घर के सीड तयार करके और उनसे प्याज तयार करें तो दोस्तो वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे जल्दी मैं वीडियो अप्लोड करूँगा तो अगर आप भी ऐसे सीड पाना चाते हैं तो फिर अपने घर से प्याज निकाल के लगा दीजिए और फिर उनमें से सीड जब बन जाएं तो फिर आप मार्केट से सीड लाके भी प्याज ग्रो कर सकते हैं तो दोस्तो आज की वीडियो में यही जानकारी फिर मिलते हैं आपको एक नेस्ट वीडियो में तब तब अपना ख्याल रखिए हैपी गार्निंग